कोल माइंस रेगुलेशन 2017 के रेगुलेशन नंबर 64 जो कि plan and section chapter six के अंतर्गत है। आगे, अगले सारे वीडियो में हम लोग चैप्टर सिक्स के बारे में बात करेंगे। उसके में जो जो प्रोविजंस कवर किए गए हैं, रेगुलेशन कवर किए गए हैं, उनको हम लोग देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। माइनिंग, माइन के प्लान और sections में क्या-क्या जनरल रिक्वायरमेंट्स होती हैं, सामान्य बातें बताना बहुत ज़रूरी होता है। मेरे अपने YouTube channel mining classroom with Tulsidas Vishwakarma पर शुरू करते हैं। इसका पहला पॉइंट है, ऐसे सारे माइंस के सारे नक्शे, प्लान्स और sections जो बनाए जाने हैं या DGMS के ऑफिस में जमा किए जाने हैं, उन सारे प्लान और सेक्शन में इस रेगुलेशन में बताए गए सारे के सारे प्रोविजंस के आधार पर ही बनाए जाएंगे। ए पॉइंट, उसमें क्या, ये क्या क्या रहेगा, ये ए पॉइंट में बताया गया। खान का नाम और उसके मालिक का नाम तथा बनाने का उद्देश्य, पर्पस, ओनर और माइन का नाम। B, B point, true north या मैग्नेटिक मेरिडियन, चुंबकीय अक्षांश और तारीख जिस दिन उस प्लान को या सेक्शन को बनाया गया। सी पॉइंट, कम से कम 25 सेंटीमीटर लंबा और सही तरीके से डिवाइड किया गया, विभाजित किया गया होगा, स्केल भी इस पर दर्शाया जाएगा। डी, डी पॉइंट, जब तक विशेष रूप से कहा न जाए, उसका जो रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर का जो स्केल होगा 2000 अनुपात एक होगा या 1000 अनुपात एक होगा, उसका आरएफ फैक्टर। परंतु चीफ इंस्पेक्टर ऑफ माइंस चाहें तो अपने लिखित आदेश के द्वारा कुछ बताई गई शर्तों के साथ कुछ अलग स्केल पर बनाने के लिए भी प्लान और सेक्शन को कह सकते हैं। ई पॉइंट, मजबूत टिकाऊ कागज, ड्यूरेबल पेपर या पॉलिस्टर फिल्म या ट्रेसिंग क्लॉथ पर गाढ़ी चमकदार स्याही, ड्यूरेबल इंक से बनाकर अच्छी स्थिति में, अच्छी कंडीशन में उनको प्लान को और सेक्शन को रखा जाएगा। एफ पॉइंट, अगर किसी विशेष वर्किंग्स के बारे में कोई स्टेचुरी रेस्ट्रिक्शन, वैधानिक प्रतिबंध है तो उसका सारांश, एब्स्ट्रैक्ट उस प्लान और सेक्शन पर भी दर्शाया जाएगा। दूसरा पॉइंट, इन रेगुलेशन के अंतर्गत कन्वेंशन और सिंबल्स का ही प्रयोग किया जाएगा। इस रेगुलेशन में सीएमआर 2017 में के शेड्यूल में बताए गए कन्वेंशन सिंबल का प्रयोग किया जाएगा नक्शे को बनाने में। तीसरा point, chief inspector of mines के साधारण या विशेष आदेश में बताए गए आधार पर प्लान और सेक्शन एकदम एक्यूरेट और एरर की जो लिमिट उन्होंने बताई गई है उसी लिमिट के अंतर्गत ही बनाए जाएँगे। चौथा पॉइंट, इस रेगुलेशन के अंतर्गत बनाए जाने वाले सारे प्लान और सेक्शन कम से कम हर एक तीन महीने में अप टू डेट कर लिए जाएँगे। परंतु अगर किसी खान या उसके अनएक्सेसिबल होने पर या खान या उसके किसी हिस्से को अनएक्सेसिबल होने से या पहुँच से दूर होने से, बंद होने से या बंद या अस्थायी रूप से काम बंद होने के पहले ही अप टू डेट कर लिया जाएगा। परंतु अगर किसी खास परिस्थिति बनने पर, जिस परिस्थिति पर उस खान के ओनर, एजेंट और मैनेजर का कोई बस नहीं चल पाया या उस पर कोई कंट्रोल उनका नहीं रहा हो, उस कारण से अगर ऐसा हो गया है तो उस सारी घटना को उस प्लान और सेक्शन पर लिखा जाएगा। पांचवा पॉइंट, अंडरग्राउंड और सरफेस के सारे रेफरेंस पॉइंट, ऐसे रेफरेंस पॉइंट जिनके आधार पर आधार पर प्लान और सेक्शन बनाए गए हैं, को सही सही स्थिति में ही दिखाए जाएँगे। और survey of India national grid के साथ उनको रिलेट करके इस रेगुलेशन में के सब रेगुलेशन तीन में बताई हुई एरर की जो लिमिट बताई गई है उसके अंतर्गत ही बनाए जाएँगे।
छठवां पॉइंट, इन रेगुलेशन के अंतर्गत बनाए गए सारे प्लान्स खान के ऑफिस में निरीक्षण के लिए हमेशा उपलब्ध रखे जाएंगे और रीजनल इंस्पेक्टर ऑफ माइंस की लिखित अनुमति के बिना या उस प्लान्स, उन प्लान्स की ट्रू कॉपी को वहाँ पर रखे बिना वहाँ से उन्हें हटाया नहीं जाएगा। या तो ट्रू कॉपी रखिए या फिर परमिशन लीजिए। सातवां, सातवां point, chief inspector of mines अपने लिखित आदेश से कुछ शर्तों के साथ इस रेगुलेशन में बताए गए प्रोविजंस के तरीकों के अलावा भी और किसी और तरीके से प्लान्स को बनाने के लिए कह सकते हैं। General requirements about mine plans video समाप्त हो गया है। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, एडवाइस, कमेंट जरूर करें। देखने के लिए धन्यवाद।